हम पहाड़े ओला चल पहाड़े जोला हम पहाड़े ओलाचल पहाड़े जोला जै हमालाय जै भारति हमाले लोग यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है और मैं हूँ डॉक्टर हरीश चंतर लखेला बात करते हैं गोर्खा को लेकर गोर्खा शब्ड गोर्खा शब्ड आप सबी जानते हैं एक बहध्युरही जिसके नाम पर भारत में één रेजिमेंट भी है और भारत में एक राजी की मांग भी हो रही है गोर्खल है इसके लावा नेपाल का जो गोर्खा समाज था जिसने कभी अपनी भीर्टा से बड़े भूग भाग पर कबजा कर लिया था उसमें आज का उत्राखन भी था हिमाचल भी था का जो कांग रचीतर था और पूर्व में सिक्व में तक था एक तरफ उस जमाने में जब मराठा उबर रहे थे सिक्व अबर रहे थे अंग्रेज भी पूरे भारत को कबजा करने की कोशिश में लगे थे और मुगल सत्ता कमजोर हो रही थे उसी दौरान हिमालय के छेतर में एक गोर्खा बहुत बड़ी तागत के तौर पे उबरे थी इन गोर्खों ने गोर्खा कोई एक जाती नहीं था इसमें शुरू में जो पृत्वी नारणष्रा थे जोनों ने नेपाल का एक ही करण किया था उनकी जो पहली जो गोर्खा रिजिमेंट बनी थी बटालियन बनी थी गोर्खा सेना बनी थी जिसकों कहेंगे उसमें खस्थे खस्चेत्री खस्थ और ठकुरी ब्रहामन और मगर यह चार जातिया थी लेकिन ब्रहामन याने बाहुन जिन को कहते है गोर्खा को लेकर कई वीडियो जिसमें तो और घुर्खा की लेकर इसमें अंधिया लेकिन गोर्खा कहते है को गोर्खा शब्द गुर गुरॉरखनाथ से शब्द आया था और गुरुल्झघनाथ targeting ने ही गणनकी उन्होंने स्वप्न में उनको कहा था, अजस अछिया नादी थी और गोरखा एक जगह भी है वहाँ पे कहते हैं को गोरखा से यह उनोंने शुरू किया था अपना राज्य और वो बढ़ते-बढ़ते और पूरा नेपान, जो जैसे मैंने कहा कांगला से लेकर शिक्किम तकों पहुंच गए थे जैसे मराठों और शिक्कों का इतियास तो बढ़ते रें गोर्खों का इतियास पढ़ानी गया था वो ठीक है कि गोर्खों ने जहां भी शासन किया थोड़ा कुरूरता दिखाई थी खुद उत्राखण में उसकी मैं अलग से बात करता हूँ और उसकी वीडियो भी है और जिससे मैं पसंद भी नहीं करता हूँ उन्हें बहुत कुरूरता दिखाई थी लेकिन बात मैं उसकी नहीं कर रहा हूँ से मैं उनकी बहुदरी की बात कर रहा है एक पक्स दूसरे पक्स में तो गोर्खा इतनी रेष्टी लेकिन आज क्या हो रहा है गोर्खा ये शब्द अप इतियास का इसा बनने जा रहा है ये वो जो गोर्खा है जिनको लेकर मानेक्षा ने कहा था भारत के जन्न और फिल मार् अनों ने कहा था कि ये दि कोई कहा था कि मुझे मिर्थ से डर नहीं लगता तो वो या तो जुड बोल रहा है या गोर्खा है गोर्खा ऐसा है जो मौज से नहीं डरता और यही वज़े कि आप भारत और यूके माने बिटेन और सिंगापून समेत कई देशों की सहना में आ लेकिन नेपाल में अभी असब इतिहास की तरफ जा रहा है यह दुख की बात है खुद भारत में भी उसका असर पढ़ने लगे है वो इसलिए हुआ है कि नेपाल में जब से माववादी आये माववादी उने जो नयक सम्मिधान दिया उसमें उन्होंने जो जातिकी आग जिस तरह से भारत में कभी कमंडल मंडल हुआ था मंडल कमिशन के बाद जो आग लगी थी वीपी सिंग के जमाने में ते लोग ए पूरा समाज खंड खंड होके जातियों में बढ़ता चला गया था उसी तरीके से नेपाल में आप यह हो रहा है उनके सम्मिधान में बाहु सम्मिधान में मूल निवासी लिख दिया और जैसे भारत में निवासी लिख दिया वहां पर मूल निवासी लिख दिया अब उससे क्या हो रहा है कि जो दूसरे लोग है उसमें मगर है गुरूंग है रायलिमबो तमांग और जो भी और जाती है जिसमें शामिल की गई है व तो वह यह रहा है कि जो गोर्खा की जो बात थी वो थोड़ा आधी रह गी कि उन्हों ने प्रिष्विलार शाहने पहले चार जातियों कि उन्हों में श्रामिक किया था ठाकुरी, खष्चेत्री, मगर और बाहु लेकिन जब बाहुनों के लिए उनके मामा वो अपनी मामा की बहुत बात मालते थे, मामा तो बहुत लोग सैनिक उनके मारे जाने लगे, खुद ब्रहमन भी मनने लगे युद्ध में, तो उस जमाने में ब्रहमनों के पड़ते दूसी फिलिक्स आज की तरह से मत देखिए, हमको उस काल खड़ में जाना पड़ेगा, जो सतर सो असी, अ जापू, दूसी जाती उने, तो फिर उने गुरुंग को शामिल किया था, और बाद में और भी जाती आई, तो इस तरीके से उनकी जो बटालेन युद्ध में गई थी, खास तर पर जिन्हों किया, उसमें थे खश्चेत्री, ठकुरी, मगर और गुरु, ये मुखे तोर प पूर्व में दार जिलिंग और से कि मौला चेत, तो वो जो सिंगौली संदी जो हुई थी, उसमें ये खो दिया तो जो नेपाल यहां पे तीस, उधा पूरा में तीस्ता और पश्चिम में ये आ गई, काली ने थी, जो कुमा बादर, उतराखन की बादर पर ये, इतने तक उनको समेट देया गया था, तो उसमें के बाद जब गोर्खों से एक और हुआ था कि गोर्खे भी उनके शामिल होगे, उनकी बटाले में अंग्रेजु, तो अंग्रेजु ने इनके अलावा कुछ और जातियों को भी शामिल किया, तो वो सभी गोर्खा कहना ले नंगे थ ने थी थोड़ के दूरा कि परिवासा पिस्तरित हो चीज लेगी और कोर्खा का मतलत है बहात दुर्री इस चुम मिर्दों से नहीं तो लेकिन आज वही पैचान इनके वज़ाए नेपाल की लोग तूसरी पैचानों में मरते जा रहे हैं हम मगर हैं हम गुरूंग हैं हम खस्छेत्री हैं हम ठकुरी है हम मंगोल हैं एक महान रेस को एक देश जो कभी किसे का गुलाम नहीं रहा और अपनी पाउं पे अपनी सस्कृत पे मठा डाल दिया इन मावादियों नहीं वो भी चीन की शाय पर यह सब चीन खतम कर रहा है नेपाल को समझनी रहे हैं चीन उनकी जो आइडेंटिटी थे ब बात बुरी दिलेरी विश्वस्वशनियता एडिया कॉंसेप्टी खतम हो जाएगा गोर्खा तो कि क्या बचेगा गोर्खा ऑदे नेपाल का खतम हो गया तो क्या बचेगा गोर्खा यह सोच नहीं रहे हैं और यह देखिए कि जो पूरी धारा कभी जो तिबद के लोगा शरणार थी आये थे, भारत में भी आये लेकिन इनकी भूनका पे भी हमें कुछ सोचना पड़ेगा, वहाँ पे वो सब इन जाकियों में खुल मिल गए, और वे खुद उनकी कहा जा रहा है इस भूनका इनकी है, कि जो इनको अपनी जणों से काचने में मददगार शाबित हो तो नेपालियों को सूचना होगा कि वो गोरखा उनकी पहचान रहेगी या नहीं तो ये वीडियो कैसे लगी आपको, कमेंट में अवस्य लिखें और हिमाले लोग चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवस्य कर दीजिए यह चैनल आप जानते हैं कि हमाले चेत के इतियास लोग भासा संस्क्रिप्टिक कला संगी धरो राज को देश दुनिया के सामने रखने के लिए लिए लाया गया है या एक मिशन के तोर पर मैं काम कर रहा हूँ मुझे खुशी होगी कि आप मिले इस मिशन का हिस्सा बनेंगे और और तभी बनेंगे जब इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें अगली वीडियो के पर तीक सकीजिए तक जैमाले जैमाले